Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आप लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। फाइनली जो है csbc के तरफ से जो है एक और एग्ज़ाम की जो डेट है वो घोषित कर दी गई है। तो आज के इस वीडियो में जो आपको बताने वाला हूं कि कब से आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा और कौन से एग्ज़ाम की जो डेट है csbc के तरफ से घोषित की गई है, तो सारा कुछ जो आपको वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो bihar police रिलेटेड पल पल की न्यूज़ पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों मैं csbc के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गया हूँ, ठीक है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। और अभी अभी जो एग्जाम डेट के रिगार्डिंग एक नोटिस जारी किया गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह नौ दो हज़ार बीस को जो एक नोटिस आपका जारी किया गया है regarding written exam scheduled on fourteen ten दो हज़ार बीस, ठीक है। उसके बारे में जो आपका नोटिस जारी किया गया तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये डाउनलोड होकर आ जाएगा दोस्तों। और ये जो एग्ज़ाम डेट घोषित की गई है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार उन्नीस में जो ड्राइवर की वैकेंसी निकाली गई थी बिहार चालक सिपाही का एक हज़ार सात सौ बाईस पोस्ट पर जो ये वैकेंसी निकाली गई थी उसका एग्ज़ाम डेट जो है वो जारी किया गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो एग्ज़ाम लिया जाएगा वो चौदह अक्टूबर को जो आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा और दिन कौन सा रहेगा तो बुधवार रहेगा। और आपका जो एक पाली में आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा अवधि जो होगा वो दो घंटे का होगा, जो कि आपका दस बजे से आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा और नौ बजे जो रहेगा वो आपका रिपोर्टिंग टाइम रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं आप इसका एडमिट कार्ड कब तक डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए आपका जो एडमिट कार्ड है वो तेईस नौ दो हज़ार बीस यानी तेईस सितंबर से जो है आप csbc के ऑफिशियल वेबसाइट से जो है इसका एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए आप जब सेंटर पर जाएंगे तो आपको जो है यहाँ पर आधार कार्ड या पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस ये जो आपको वहाँ पर लेकर ज़रूर जाना होगा, ठीक है। एक एडमिट कार्ड और फिर आपको ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड कोई एक लेकर जाना होगा। और यदि आपका अगर एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो पाता है दोस्तों csbc के ऑफिशियल वेबसाइट से, ठीक है, तो आप जो है नौ अक्टूबर से दस अक्टूबर के बीच जो है दस बजे से पाँच बजे के बीच जो है वो अपना csbc के ऑफिशियल जो डिटेल्स होता है वहाँ पे जाके जो अपना admit card, duplicate admit card वहाँ पे आप ले सकते हैं, ठीक है। तो यही जो इंपॉर्टेंट नोटिस था। और ओ एम आर सीट भी जो आप पूरा देख सकते हैं दोस्तों, आपको ओ एम आर सीट ऐसे भरना होगा, आप सारा कुछ देख लेना। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि ये जानकारी आपकी अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.